नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे A2Z process। आज हम बात करने वाली इस वीडियो में दोस्तों, अगर आपका LPG gas में Mobile नंबर Update नहीं है तो दोस्तों जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी Mobile नंबर को अपडेट कर लें। और Mobile नंबर को अपडेट करने के लिए अब आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। आप घर बैठे अपने Mobile या लैपटॉप के माध्यम से मात्र दो मिनट में Mobile नंबर को अपडेट कर सकते हैं। और दोस्तों LPG गैस का Subsidy भी मिलना शुरू हो गया है, जो इस वीडियो में हम लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाले हैं। और दोस्तों अगर आपको Subsidy नहीं मिल रहा है तो फिर आपको क्या करना होगा जो Subsidy मिलना शुरू हो जाए। तो दोस्तों उसके लिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। इस वीडियो में हम पूरी डिटेल्स में स्टेप बाय स्टेप करके बतलाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले क्या करना होगा, तो सबसे पहले Mobile या लैपटॉप का किसी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ब्राउज़र में टाइप करना है LPG गैस। टाइप करने के बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है my L P G dot in, इस लिंक पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों LPG गैस का ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए तीन कंपनी का सिलेंडर देखने के लिए मिल जाता है, Bharat gas, HP gas, Indane gas. जिस कंपनी में आपका कनेक्शन होगा उस सिलेंडर पे इस प्रकार से क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है दो ऑप्शन। पहला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है साइनिंग का और दूसरा ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है न्यू यूजर का। तो सबसे पहले न्यू यूजर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार के पेज ओपन हो जाता है और यहाँ से सबसे पहले अपना अकाउंट को क्रिएट कर लेना है। और दोस्तों जैसे फिर आपका अकाउंट क्रिएट हो जाता है तो दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है साइनिंग के ऑप्शन। साइनिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना होगा, तो इस बॉक्स में Mobile नंबर या ईमेल आईडी को फिलअप कर देना है। इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिलअप करना है। लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस बॉक्स में पासवर्ड को फिलअप करना है। उसके बाद लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन होने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है और यहाँ पे पर्सनल कुछ डिटेल्स देखने के लिए मिल जाता है। तो सबसे पहले ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और दोस्तों जैसे ए साइड में आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। तो सबसे पहले क्या करना होगा, यहाँ पे जो देखने के लिए मिल रहा है प्रोफाइल, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है अपडेट रजिस्टर्ड Mobile नंबर। तो सिंपल से आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
उसके बाद दोस्तों इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाता है। तो सबसे पहले इस बॉक्स पे टिक आउट कर देना है और उसके बाद इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिलअप करना है। उसके बाद जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आधार वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पे देखिए आधार कार्ड में जो भी Mobile नंबर है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है और उस ओटीपी को इस बॉक्स में टाइप कर देना है और इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिलअप करना है। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस प्रकार के पेज ओपन हो जाता है और दोस्तों LPG गैस के साथ जो Mobile नंबर को लिंक करना चाहते हैं उस Mobile नंबर को इस बॉक्स में फिलअप करना है। उसके बाद वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों जो भी Mobile नंबर यहाँ पे लिंक कर रहे हैं उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है और उस ओटीपी को इस बॉक्स में टाइप करना है। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए Mobile नंबर जो है कि अपडेट हो गया है, यानी LPG गैस में Mobile नंबर जो है कि पूरी तरह से लिंक हो गया है। यहाँ पे इस प्रकार का एक नोटिफिकेशन दिख रहा है कि Mobile नंबर Update सक्सेसफुली हो गया है। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है कि LPG गैस में Mobile नंबर को अपडेट कर सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि LPG गैस का Subsidy मिलना शुरू हो गया है, जो इस वीडियो में हम लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाले हैं। तो सबसे पहले क्या करना होगा, होम पेज पर चले आना है और होम पेज पर आने के बाद यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है ट्रैक योर रिफिल, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों Subsidy का स्टेटमेंट इस प्रकार से ओपन हो जाता है और दोस्तों यहाँ पे देखिए कैश मेमो अमाउंट देखने के लिए मिल रहा है, कितना रुपया सिलेंडर का लग रहा है यहाँ पे इस प्रकार से देखने के लिए मिल रहा है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए कैश मेमो डेट यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, यानी किस डेट में जो है कि Subsidy आपको मिला है उसका डेट यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं 20 सितंबर 2022, 16 सितंबर 2022, 26 अगस्त 2022, इस प्रकार से दोस्तों Subsidy यहाँ पे हमें मिला है। और जैसे मैं साइड में आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे देखिए Subsidy अमाउंट देखने के लिए यहाँ पे मिल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए उनासी रुपया छब्बीस पैसा यहाँ पे Subsidy मिला है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए कि, कौन सी डेट में आया है, तो यहाँ पे देख रहे हैं सोलह सितंबर 2022 को ये Subsidy मिला है। और दोस्तों ये देखिए 20 सितंबर 2022 को यहाँ पे Subsidy मिल गया, पर दोस्तों यहाँ पे जो है कि अभी अपडेट नहीं किया गया, जो हम आप सभी को जो मैसेज आया उसका लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों जैसे साइड में और आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कौन कौन सी बैंक में आपको Subsidy मिला है। तो यहाँ पे देखिए इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाता है, बैंक का नाम और अकाउंट नंबर देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों जैसे हम ईमेल आईडी को ओपन किया हूं तो दोस्तों आप यहां पे देख रहे हैं कि यहां पे भी एक मेल आया हुआ है Subsidy का। तो दोस्तों जैसे हम इस पे क्लिक करते हैं तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे देखिए Subsidy का यहाँ पे नोटिफिकेशन मिला है। और यहाँ पे भी डेट देखने के लिए मिल रहा है 20 सितंबर 2022 को ये Subsidy जो है कि हमें मिला है। तो दोस्तों यहाँ पे लाइव प्रूफ के साथ दिखा दिए कि Subsidy जो है कि मिल रहा है। अगर आपको Subsidy नहीं मिल रहा है तो दोस्तों फिर उसके लिए क्या करना होगा, तो दोस्तों जो भी आपका डिस्ट्रीब्यूटर है उनसे आपको कॉन्टेक्ट करना होगा।
तो चलिए दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।